Hi guys, what's up? I hope you all are doing great. Mommy talkies के एक और नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो जल्दी से खुद को इंट्रोड्यूस कर देती हूँ। मेरा नाम अमृता है और मैं वीडियोस बनाती हूँ baby केयर टिप्स पे, products पे एंड मेरे पर्सनल व्लॉग पे। एंड आज के वीडियो में हम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे, वो है breast pump के बारे में, जो कि सारे ही न्यू मॉम्स के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिवाइस होता है। एंड हम बात करेंगे LuvLap कंपनी के Adore Electric Breast Pump के बारे में, जो कि एक अमेजिंग डिवाइस है। दोस्तों, आइए सबसे पहले समझते हैं कि breast pump होता क्या है। Breast pump एक ऐसा डिवाइस होता है जिसको यूज़ करके मदर्स अपनी ब्रेस्ट मिल्क को पंप करके bottle में स्टोर कर सकती हैं अपने baby के लिए। Breast pump की ज़रूरत पड़ती क्यों है? फॉर एग्जांपल, अगर आप वर्किंग वुमेन हैं, आप बाहर जाना चाहती हैं और आप अपने baby को कैरी नहीं कर सकते, अपने साथ नहीं लेके जा सकते, एंड साथ ही साथ आप फार्मूला मिल्क भी अपने baby को नहीं देना चाहते, तो इस सिचुएशन में सबसे ज़्यादा best सोल्यूशन होता है breast pump. आप पंप करके मिल्क को स्टोर कर सकते हैं अपने baby के लिए एंड जब भी चाहे आप आसानी से उनको फीड करा सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं breast pump के। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका ब्रेस्ट मिल्क का सप्लाई कम हो गया है तो ब्रेस्ट मिल्क की सप्लाई को इंक्रीज़ करने का भी काम करता है breast pump. साथ ही साथ कई मॉम्स को लैचिंग की प्रॉब्लम आती है, मतलब baby जो है वो ठीक तरीके से लैच नहीं कर पाता है, कई बार इन्वर्टेड निपल्स की भी प्रॉब्लम आती है, तो उस केस में भी breast pump बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ब्रेस्ट मिल्क बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इनफैक्ट सारे ही डॉक्टर्स, पीडियाट्रिशियन ये सजेस्ट करते हैं कि एटलीस्ट सिक्स मंथ तक आप अपने baby को ब्रेस्ट मिल्क ही दें। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि बहुत सारे सिचुएशन में हम ब्रेस्ट मिल्क डायरेक्टली बच्चों को फीड नहीं करा पाते, तो उस केस में हमें ज़रूरत पड़ती है एक राइट पंप की, जो है LuvLap कंपनी का Adore Electric Breast Pump. तो इसका सबसे पहला फीचर है कि इसमें आपको टू फेज पंपिंग टेक्नोलॉजी के साथ आता है। I mean यहाँ पे आपको स्टिमुलेशन मोड मिलता है, साथ ही साथ आपको एक्सप्रेशन का मोड मिलता है। स्टिमुलेशन मोड में आपको नाइन डिफरेंट लेवल्स मिलते हैं एंड साथ ही साथ यहाँ पे एक्सप्रेशन के मोड में भी आपको नाइन डिफरेंट लेवल्स मिलते हैं। तो इन सारे ही लेवल्स को आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। सेकेंड थिंग, ये प्रोडक्ट बिल्कुल सेफ एंड हाइजीनिक है। वो कैसे? क्योंकि इसमें जो प्लास्टिक का इस्तेमाल किया गया वो बी पी ए फ्री है, सिलिकॉन का बना हुआ है एंड food grade इंग्रेडिएंट से बना है। इस पंप में anti बैक फ्लो वॉल्व है। इसका क्या मतलब होता है, जब भी आप पंप को यूज़ करते हैं तो यहाँ से जो मिल्क जाता है वो गलती से भी पाइप के ज़रिए यहाँ पे इलेक्ट्रिक यूनिट तक नहीं पहुँच पाता। इससे क्या होता है, आपका इलेक्ट्रिक यूनिट सेफ रहता है एंड उसकी ख़राब होने की चांसेस बिल्कुल कम हो जाती हैं। नेक्स्ट थिंग मुझे इस पंप की पसंद आई कि पंप बिल्कुल ऑटोमेटिक है एंड जैसे कि मैंने आपको बताया इलेक्ट्रिक है, मतलब आपको बिल्कुल मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पंपिंग के टाइम पे आपको सिर्फ अपना कंफर्टेबल पोजीशन लेना है एंड आप आराम से इस पंप को यूज़ करके अपना ये मिल्क को पंप कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल यूनिट एक टच स्क्रीन है जिसमें आपको एक पावर बटन मिलता है, मोड चेंज करने के लिए बटन मिलता है, माइनस या प्लस का बटन है जिससे आप लेवल्स को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो। यहाँ पे हार्ट शेप है मीन्स वो स्टिमुलेशन मोड पे है, एंड अगर वाटर ड्रॉप शेप है मीन्स वो एक्सप्रेशन मोड पे है। बैटरी डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है, आप लेवल्स को यूँ इस तरीके से प्लस या फिर माइनस को प्रेस करके अपने लेवल्स को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। इस पंप के साथ एक मसाज पेटल्स मिलते हैं जो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये है वो मसाज पेटल्स। वेल, इसका फ़ायदा क्या होता है, ये फनल में यहाँ पे लगता है, पंप के स्टार्टिंग में लगता है। इसका फ़ायदा ये है कि जब आप पंप को यूज़ करते हैं तो आपकी ब्रेस्ट को बिल्कुल हार्म नहीं होता। ये पूरे पंप के पार्ट्स को आप स्टेरलाइज कर सकते हैं, वॉश कर सकते हैं। अगेन ये भी मुझे इसका best पार्ट लगा क्योंकि स्टेरलाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि हाइजीन मेंटेन रहे। इस पंप को चार्ज करना बहुत ज़्यादा आसान है। तो यहाँ पे आपको पंप के साथ एक चार्जर मिलता है। आप चाहें तो इसको नॉर्मल अडेप्टर से चार्ज कर सकते हैं, आप चाहें तो प्लग को यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो अपने लैपटॉप से चार्ज कर सकते हैं, एंड अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं अपने कार में तो आप अपने कार के चार्जर से भी इस पंप को चार्ज कर सकते हैं। वेल, इस पंप को यूज़ करने का दो तरीका है। पहला तरीका है कि आप इसको डायरेक्टली चार्ज कर लीजिए और डायरेक्टली यूज़ कीजिए। दूसरा तरीका है कि इसमें रिचार्जेबल बैटरी आता है, तो आप पहले बैटरी को चार्ज कर लीजिए, उसके बाद एक बार अगर आप बैटरी को चार्ज कर लेंगे तो ये दो घंटे तक चलता है। क्लोज्ड पंपिंग सिस्टम है। अब वो क्या होता है, जब भी आप पंप करते हैं यहाँ से तो मिल्क जो है वो डायरेक्टली bottle के अंदर फ्लो होता है, तो यहाँ पे मिल्क कंटेमिनेशन की चांसेस जो होती हैं वो कम हो जाती हैं, मतलब मिल्क ख़राब होने की चांसेस जो होती हैं वो कम हो जाती हैं, जो कि इसका best पार्ट है। सो, इस प्रोडक्ट के साथ आपको मिलता है main pump body, one electrical unit, one milk container milk को स्टोर करने के लिए, two disposable breast pad complimentary, one travel pouch, one bottle cap, one teat and cap, two silicone diaphragm, one is additional here, diaphragm का cover, one charger and one dust cap to cover from dust, two duck bill valve, one soft silicone massage cushion and a tube to connect electrical unit and main pump unit. Pump को असेंबल करने के लिए या फिर कनेक्ट करने के लिए हम पंप की मेन बॉडी को लेंगे। मेन बॉडी में हम डक बिल वॉल्व को यू इस तरीके से पंप के नीचे अटैच कर देंगे, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में दिखाया है। डक बिल वॉल्व को अटैच करने के बाद हम मिल्क कंटेनर को नीचे अटैच कर देंगे। मिल्क कंटेनर अटैच करने के बाद हम सॉफ्ट सिलिकॉन मसाज कुशन को पंप के फनल में अटैच कर देंगे। फनल में अटैच करने के बाद हम you silicon diaphragm को हम पंप के ऊपर अटैच कर देंगे, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में दिखाया है। फिर हम डायफ्राम का कवर लगा देंगे। डायफ्राम का कवर लगाने के बाद सिलिकॉन ट्यूब के वन एंड को हम डायफ्राम कवर में अटैच कर देंगे एंड सेकेंड एंड को हम इलेक्ट्रिकल यूनिट में अटैच कर देंगे, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में दिखाया। अब ये हो गया हमारा pump ready to use. So ये था अटैचमेंट्स के बारे में एंड अटैचमेंट्स को हम कैसे असेंबल कर सकते हैं। अब आइए जानते हैं कि इस पंप को हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। प्रोडक्ट को ऑपरेट करने के लिए आप पहले पावर बटन को ऑन कर लीजिए, फिर मोड को अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए। मोड सेलेक्ट करने के बाद आप लेवल्स को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। उसके बाद ये पंप हो गया रेडी टू यूज़।
आप कोई भी कंफर्टेबल पोजीशन लेकर के अब इस पंप को यूज़ कर सकते हैं। इस पंप का सक्शन पावर बहुत ही अमेजिंग है, जैसा कि आप वीडियो में भी देख सकते हैं। इस पंप के साथ आपको वन ईयर की वारंटी भी मिलती है। सो, दोस्तों ये था आज का वीडियो LUVLAP कंपनी के Adore Electric Breast Pump के बारे में। वेल ओवरऑल ये पंप मुझे डेफिनेटली पसंद आया क्योंकि इसके फीचर्स अमेजिंग है। एज अ मदर अगर आप अपने लिए एक पंप ढूंढ रहे हैं तो ये पंप आपके लिए एकदम परफेक्ट है। मैं ये पंप आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूँगी। अगर आपका कोई भी डाउट हो इस पंप से रिलेटेड तो आप मुझे कॉमेंट करके कभी भी पूछ सकते हैं। अगर आपका पंपिंग से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो भी आप मुझे कॉमेंट करके कभी भी पूछ सकते हैं। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया, इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। एंड अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। आप चाहें तो हमें फेसबुक एंड इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। ये पंप इजीली अमेजॉन पे अवेलेबल है, साथ ही साथ ये LUVLAP के साइट पे भी अवेलेबल है। LUVLAP का साइट है luvlap.com, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा। तो इसी के साथ दोस्तों मैं अमृता आज का वीडियो खत्म करती हूँ और मैं मिलती हूँ आपको अपने अगले वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन एंड टिप्स के साथ। तब तक के लिए दोस्तों happy parenting and bye bye.